I think we are live now. Hmm <clears throat> तो वेलकम है आप सभी का। ओके, स्वागत है सभी का। हम्म चलिए लेट्स स्टार्ट। ओके, शुरू करेंगे आज की क्लास। कौन कौन है? <clears throat> चलो वेलकम है आप सभी का। <clears throat> तो पहला क्वेश्चन लेकर के आ रहा हूं मैं आप लोगों की स्क्रीन पर। हाँ भाई, I think we are live now. चलो अब सब हम लाइव हैं यार। ओके, तो पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर बहुत ही अच्छा सा सवाल होगा, बने रहेंगे सेशन में। ओके, और ये जो सेशन है आप सभी के लिए है जो यहाँ पर कोर्स मेंशन है। उसके अलावा और भी जो एग्जाम है जहाँ पर जनरल साइंस वाला पोर्शन आता है, ओके, वो उन सब के लिए हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो पहला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर ये है और इसमें हिंदी में लिखा हुआ है आगे, बट अभी जो है फिलहाल इसमें जो है ये एक दो क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा हुए हैं, बाकी जो है हिंदी में रहेगा। तो which of the following hormones bring the condition of diuresis by reducing the, अच्छा ये वाला क्वेश्चन तो हो गया था ना हमारा। हम्म, नहीं नहीं ये वाला क्वेश्चन नहीं हुआ था। Diuresis by reducing the absorption of water. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा हार्मोन जो है वो एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर को आ, मतलब जो है कम कर देगा अगर वो इसमें से कम रिलीज हुआ तो। मतलब हमारी बॉडी में अगर कम रिलीज हुआ तो पानी कम एब्जॉर्ब होगा, हमें फ्रिक्वेंट यूरिनेशन हो जाएगा। खास करके एक डायबिटीज़ मेलाइट इंसिपिडस होती है। ओके, दो तरह की डायबिटीज़ होती है, मेलाइटस एंड इंसिपिडस। ओके, तो खास करके जो हार्मोन यहाँ पर आंसर है उससे डायबिटीज़ इंसिपिडस होती है, इंसिपिडस होती है। अगर आप लोगों ने ये वाला पढ़ा होगा तब इसका आप आंसर आराम से कर पाएंगे। Okay, good evening. Okay, Pooja Jaiswal <clears throat> good evening dear, कैसे हो? सपना सिसोदिया, अशोक शर्मा यानी सुनीता शर्मा, वेलकम है आपका। नुसरत फातिमा, हेलो डियर। तो आप सबके लिए है, आप सब लोगों की डिमांड पे, क्योंकि आप लोग सब बोल रहे थे जनरल साइंस वाला पोर्शन भी करा दिया जाए, tgt pgt IAS PCS की क्लासेस वो चल रही थी, तो ठीक है मैं सभी के लिए कुछ ना कुछ प्रोवाइड कराता रहूँगा और मेरे जो सवालात होंगे ओके एग्जाम ओरिएंटेड होंगे, ज़्यादातर मेरी कोशिश यही रहेगी। ओके, तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आप लोगों का कौन सा है, तो your right answer is A D H, okay, anti diuretic hormone. Okay, तो इसी को आप बोलते हैं ए डी एच को एंटी Anti diuretic hormone, क्या बोलते हैं? एंटी डायूरेटिक हार्मोन, ओके, इसी को कहा जाता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन। और इसी को आप एक और नाम से जानते हैं, it is also called vasopressin hormone. क्या बोलते हैं इसको? वैसोप्रेसिन हार्मोन, ठीक है, वैसोप्रेसिन हार्मोन। और इसकी वजह से क्या होता है? फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होने लगता है। और जो है डायबिटीज का जो दूसरा टाइप होता है क्या है? Diabetes, okay, diabetes insipidus, diabetes insipidus नाम की जो है बीमारी हो जाती है। इंसुलिन की वजह से जो होती है, जो आप लोग पढ़ते हैं कि भाई इंसुलिन की वजह से, तो जो इंसुलिन की कमी से होने वाली डायबिटीज़ है उसको हम बोलते हैं डायबिटीज़ मेलाइटस। कौन सी होती है वो? डायबिटी, डायबिटीज़, डायबिटीज़ मेलाइटस, ओके, कौन सी होती है? डायबिटीज़ मेलाइटस, वो होती है डायबिटीज़ मेलाइटस होती है। तो याद रखिएगा यहाँ पर जो सही आंसर है वो कौन सा है? Okay, your right answer is the ADH. Okay, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करवा दिया करें, ओके, जिससे मोटिवेशन मिले मुझे, ताकि मैं आप लोगों के लिए क्लास मुहैया करा सकूँ। ओके ना अगला सवाल है, which of the following hormone is secreted by alpha cells of pancreas. Okay, अग्नाशय की अल्फा कोशिकाओं द्वारा निम्न में से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? ये क्वेश्चन आपका है। पहला ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है ग्लूकागोन, ओके, दूसरा ऑप्शन है आपका इंसुलिन, तीसरा ऑप्शन है आपका सोमेटोट्रोफिक, ठीक है, सोमेटोट्रोफिक हार्मोन है ना, सोमेटोट्रोफिक हार्मोन, ओके, या फिर देन इससे अगला क्या है आपका थायरोक्सिन हार्मोन। तो these all are the hormones, okay, which are secreted by the glands of our body. तो among all of these, okay, which hormone secreted by the alpha cells of pancreas? Okay, तो चूज द राइट आंसर। चलिए पूजा जायसवाल, ओके, बहुत बढ़िया। नाहिद शेख ऑफिशियल, वालेकुम सलाम डियर, कैसे हैं आप सर? डायबिटीज़ में तो इंसुलिन का इंजेक्शन भी लगती है। नेहा शुक्ला, there are two kind of diabetes, okay, one is the जैसे आप पढ़ते हो ना डायबिटीज मेलाइटस, तो insulin required, okay, in, in diabetes mellitus, but diabetes insipidus में क्या होता है? डायबिटीज इंसिपिडस में एडीएच हार्मोन की रिक्वायरमेंट होती है, याद रखिएगा। तो पहला ऑप्शन है ग्लूकागोन, दूसरा इंसुलिन, तीसरा सोमेटोट्रोफिक हार्मोन, देन क्या है थायरोक्सिन हार्मोन। <clears throat> तो बताएं भी जरा यहाँ पर कौन सा है। ओके, बहुत बढ़िया, नोट डाउन कर लूँ क्या? KVS जनरल पेपर, हाँ KVS के लिए Ashok Sharma, yes, KVS general paper में ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं और आप KVS, DSSSB इन सब में देखिएगा। ओके, हाँ, लेवल आता है क्वेश्चन का जनरल पेपर में भी। यस, जनरल पेपर की ही क्लास है आपकी, ये जनरल साइंस की क्लास है, जैसे कि आपने थंबनेल पे देखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका ग्लूकागोन हार्मोन है। तो those students who choose the glucagon hormone, okay, that is the right answer, because जो पेनक्रियाज होता है, ओके, आप सबको पता होगा पेनक्रियाज में तीन तरह की सेल्स होती हैं और ये चीज़ बताने वाले साइंटिस्ट का नाम था मतलब लैंगरहैंस, तो आइलेट ऑफ लैंगरहैंस बोल दिया जाता है। लैंगरहैंस की कौन कौन सी सेल्स होती हैं? Alpha cells, okay, alpha cells Langerhans की दूसरी होती हैं <clears throat> लैंगरहैंस की बीटा सेल्स, और तीसरी होती हैं लैंगरहैंस की कौन सी? Sigma cells.
क्या बोला, डेल्टा सेल्स, <coughs> डेल्टा की सिम, हाँ डेल्टा सेल्स। ओके, तो याद रखिएगा, तो इससे निकलता है ग्लूकागोन हार्मोन, ठीक है। कौन सा glucagon hormone secreted by the alpha cells. और बीटा सेल से कौन सा निकलता है? इंसुलिन। कौन सा निकलता है? Insulin hormone. Decrease level of insulin hormone causes diabetes mellitus. Okay, and जो आपकी ये uh, कौन सी सेल्स होती हैं? डेल्टा सेल्स होती हैं, इनसे आपका निकलता है कौन सा? सोमैटोस्टैटिन। ओके, कौन सा? सोमैटोस्टैटिन हार्मोन। कौन सा? Somatostatin hormone secreted by the delta cells of pancreas. And you all know about the pancreas. Pancreas is the longest cells and that is the leaf like structure, okay, which present in our body, and uh, it is also called mixed gland because it secrete uh, hormones and enzyme both. So Uh, on the basis of secretion, okay, the, this gland considered as a heterotrophic gland or mixed gland, okay, याद रखिएगा। तो there are two kind of glands generally present in our body, one are the endocrine glands and second are the head, uh, exocrine glands. So endocrine glands are those, okay, uh, which secrete the hormones and the exocrine glands are those which secrete the uh, enzymes. So uh, this uh, uh, gland uh, is only gland, okay, among all the glands which are present in our body who secrete the uh, which secrete the <clears throat> both hormones and enzyme, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका कौन सा है? ग्लूकागोन हार्मोन है। तो इंसुलिन भी इसी से निकलता है, लेकिन इंसुलिन किससे निकलता है? बीटा सेल से निकलता है। और थायरोक्सिन हार्मोन आप सब जानते हैं कहाँ से निकलता है? थायराइड ग्लैंड से निकलता है, राइट। अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर कीजिएगा। ओके, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हाँ जी, हेलो सर, evs की भी क्लास लीजिए। ओके, evs की क्लास भी ठीक है, I will provide you the EVS class also. Okay, but आप लोग जो है रेगुलरिटी बनाए रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करवाएँ, <clears throat> तभी तो मतलब जो है मोटिवेशन मुझे मिलेगा। तो एक्चुअली में मैंने तो घर पे ही स्टूडियो लगवा रखा है ताकि जो है टाइम निकाल के, एक्चुअली बिजी शेड्यूल है बहुत ज़्यादा, पूरा दिन हैक्टिक हो जाता है, बट uh, शाम में जो है मैं आप लोगों के लिए uh, फिर से एनर्जेटिक फील करके क्लास लेता हूँ, तो आप लोग भी वैसे ही किया करें, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करवा दिया करें इसे। हम्म, चलिए भी, तो regulation centre of swallowing, okay, swallowing and vomiting in human brain is, मानव मस्तिष्क में निगलने और उल्टी का नियमन केंद्र कहाँ होता है? जैसे आपकी चीज़ को आप निगलते हैं, इनगल्फ करते हैं, स्वेलोइंग करते हैं, एंड आपको जो उल्टी आती है तो आपको उल्टी सीधी तिरछी कैसी भी आए ऑन, है ना, बस ये है कि आपके मुंह के जरिए खाना रिवर्स में आना चाहिए, और ठीक है, तो वो कहाँ से कंट्रोल होता है? ऑप्शन है आपका सेरेबेलम है, दूसरा ऑप्शन आपका क्या है? दूसरा ऑप्शन सेरेब्रम है, सेरेब्रम, तीसरा ऑप्शन मेडुला ऑब्लोंगेटा है, देन क्या है आपका पॉन्स है। ओके, तो these all are the parts of our brain. Okay, so among all these option, okay, which one is the right option, बताएं जरा कौन सा सही है। ओके, बहुत बढ़िया, Ravish classes, okay, C answer medulla oblongata जी। और भाई कितने लोग इसमें ऐसे हैं जो <clears throat> ये खैर चलो, तो बस आंसर करें आप लोग। विल्सन वर्मा सी आंसर। <clears throat> हाँ भाई, tgt pgt की जो क्लासेस हैं वो यूनिफॉक्स लाइव ऐप पर हो रही हैं, ठीक है, यूनिफॉक्स कनेक्टेड ऐप पर, यूनिफॉक्स कनेक्टेड ऐप पर tgt pgt biology, ओके, और इसी में मैं ही पढ़ा रहा हूँ, बड़ा, बहुत ही नॉमिनल सी फीस पे आ, जो है आप एनरोल कर सकते हैं, और अभी जो है डिस्काउंट थोड़े दिन के लिए है, ऑफर है, तो आप अभी ले सकते हैं, ठीक है। एंड ठीक है, चलिए अभी फिलहाल आंसर करेंगे। ओके, बहुत बढ़िया, तो यहाँ पर सही आंसर है आपका medulla oblongata. Medulla oblongata is the right answer. Okay, medulla oblongata के जरिए क्या है, आप आ, उल्टी वगैरह को, मतलब हमारा जो ब्रेन है उल्टी आ, को कंट्रोल कर लेता है, निगलना भी जो है इसी के जरिए होता है, इनगल्फिंग वगैरह जो आप करते हैं। ओके, तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। नाहिद मिर्जा वेलकम है आपका। ओके, चलिए वीडियो को शेयर कर देना, स्टेटस पे लगा लेना। और आप में बहुत बहुत शुक्रिया उन सभी का जिन लोगों ने मेरी किताब के जो फ़ोटो हैं, पिक्स हैं, वो अपने किस पे, मैंने कई स्टूडेंट को फेसबुक पे देखा, कई को इंस्टाग्राम वगैरह पे देखा, उन लोगों ने, है ना, और कुछ लोगों ने अपनी डीपी जो है मेरी किताबों की लगा रखी है। बहुत बहुत शुक्रिया उन सभी का इतना प्यार जताने के लिए। ओके, इसी चीज़ से यही तो होता है टीचर के पास, और है ही क्या, <clears throat> इसी पे गुरूर करता है टीचर, हम्म, स्टूडेंट इसके गुरूर होते हैं। तो what is the end product of the carbohydrate metabolism? Okay, तो आप बताएंगे कार्बोहाइड्रेट चय उपचय का अंतिम उत्पाद क्या होता है। यानी अगर आप कार्बोहाइड्रेट खाते हैं उसका डिग्रेडेशन होता है, डाइजेशन होता है, यानी जो मेटाबॉलिज्म वाली प्रोसेस है आखिरकार वो जब डिग्रेड होगा, यानी डिग्रेड मतलब यहाँ मत कहिए मेटाबॉलिज्म कहिए, ओके, जो उसकी बर्निंग होगी, because carbohydrate, protein and fat are the fuels to us, okay, because we are all the biological machine, so we also required the fuel, okay, to run our biological machine, ठीक है। तो हमारी जो फंक्शनिंग होती है, फंक्शनिंग को चलाने के लिए न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है। तो there are two kind of nutrients, one are the energy providing nutrients and second are the non energy providing nutrients. तो energy providing nutrients are carbohydrate, protein and fat, and non energy providing nutrients are vitamins, minerals, enzyme, water and all. Okay, ये सारे जो है, but these non energy providing nutrients are also required to us, okay, क्योंकि दे मेंटेन आवर मेटाबॉलिज्म। तो हेयर uh, जो है we are discussing about the carbohydrate metabolism. तो बताइए क्या होगा जब कार्बोहाइड्रेट का डिग्रेडेशन होगा तो क्या बनेगा? ऑप्शन है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा है carbon dioxide and water, then क्या है amino acids and polypeptide. Okay, तो बताएं गाइज uh, क्या आंसर चुनना चाहेंगे आप? तो देखिए जिन लोगों ने आंसर चुना है कार्बोहाइड्रेट में uh, कौन सा, बी, ओके, तो you all guys are the absolutely right. Okay, जाहिर बात है carbon, hydrogen and oxygen, there are three elements which are constitute the carbohydrate. Okay, तो in simple glucose, simple sugars, okay, देखिए uh, वो क्या कहलाती है, मोनोसैकेराइड। क्या कहलाती है, मोनोसैकेराइड्स कहलाती हैं। Simple sugars are called monosaccharides, and monosaccharide का मतलब होता है ओके जिनमें एक ही यूनिट लगी हो, ओके, खास करके आपका जैसे ग्लूकोज, ग्लूकोज है ना, fructose, fructose, okay, galactose, these all are the, these all are the मोनोसेक्राइड्स, ठीक है, मोनोसेक्राइड। अब देखो इनका जो एम्पिरिकल फॉर्मूला होता है वो होता है C N H two N, okay, क्या होता है, C N, C N H two N, है ना, ओ एन, है ना, ये वाला रहता है खास करके, तो इसमें इसी पे बेस्ड है। ओके, तो जब आप किसी चीज कोई किसी भी कार्बोहाइड्रेट का <clears throat> जब मेटाबॉलिज्म होगा, ओके, तो याद रखिएगा उसमें से दो चीज़ें जनरेट होंगी, एक तो सी ओ टू और इससे अगला क्या, वाटर। ओके, मान लो जैसे आपने ग्लूकोज ले लिया तो C six H twelve O six, है ना, तो इसमें देखो कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन है। ओके, जब इनका मेटाबॉलिज्म होगा तो दे प्रोवाइड द, मतलब जो प्रोडक्ट निकलेगा इनमें से आपका मान के चले कार्बन डाइऑक्साइड एंड ओके और क्या वाटर जनरेट होगा। I hope कि ये क्लियर हो गया होगा। गुलनारा खान वालेकुम सलाम dear, Moni Shiv good evening. Sir कल लास्ट क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया था। देखिए कल का जो लास्ट क्वेश्चन का आंसर था स्पायरोगायरा की, उसमें सेल वॉल पूछी थी, तो आंसर क्या था आपका, स्पायरोगायरा का आंसर क्या था, सेल्यूलोज, यही था ना सवाल। हाँ, तो सेल्यूलोज की बनी, बनी होगी क्योंकि spirogyra is also the algae and algae consider as a plants, okay, because there are five type of plants, one are the thallophytes, दूसरे bryophyte, third one are the pteridophytes and then gymnosperm, then angiosperm. Okay, तो all the plants have, uh, generally have the cell wall, okay, which is made up of uh, cellulose. Okay, तो सेल्यूलोज उसका आंसर था मेरे ख्याल से, ये वाला क्वेश्चन पूछा था। ओके, हाँ याद रखिएगा। जो काइटिन होती है, काइटिन की क्या है, जो फंगस वगैरह होते हैं उनकी सेल वॉल बनी होती है। I hope कि ये आप लोगों को फंडा क्लियर हो रहा होगा। Arshan Khan good evening dear, कैसे हैं आप सब? तो देखिए जो लोग न्यू है चैनल पे, चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो, मेरा अपना पर्सनल चैनल आप सबका सपोर्ट से है ये। ओके, तो इसमें सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Then इसी चीज़ से मुझे क्या है आपका मोटिवेशन, मुझे मोटिवेशन मिलेगा। Then <clears throat> जो है देखते ही देखते ये मिलियंस में कब कन्वर्ट हो जाएगा आप लोगों के प्यार मोहब्बत से, ओके, वही देखना है। और मेरा यकीन है, ऐसा गुरूर है, ओके, कि एक दिन जो है ये मिलियन में हो जाएगा। तो आप इसी तरह से, क्योंकि मैं अपनी तरफ से बेस्ट एफर्ट देता रहूँगा जो भी मुझसे पॉसिबल होगा। ओके, <clears throat> तो एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें ही हम लोग करने की कोशिश करेंगे। अगला सवाल है मैक्सेडेमा। देखिए ये बिल्कुल न्यू सवाल है आपका। Myxoedema is caused due to the scarcity of which of the following hormones. आपको बताना है मैक्सेडेमा निम्नलिखित में से किस हार्मोन की कमी के कारण होता है। कौन सा हार्मोन अगर हमारी बॉडी में कम रिलीज होगा तो मैक्सेडेमा नाम की बीमारी हो जाएगी। I hope कि हाँ <clears throat> coral reef का आंसर आपका एल्गी था। ओके, सपना सिसोदिया, कोरल रीफ वाले में बहुत से लोगों ने सही आंसर दिए थे और मैंने आप भी कहा भी था, ठीक है। आ, सर आप इतने छोटे क्यों दिखते हैं? एक्चुअली ये आ, थोड़ा सा मैं नीचे खड़ा हूँ एंड then जो है स्क्रीन बोर्ड, डिजिटल बोर्ड वाली आ, आपको मैं ज़्यादा छोटा दिखाई दे रहा हूँ क्या? ठीक है, अरे मुझे देखने से क्या लग रहा है आपको, देखो स्क्रीन कितनी बड़ी सी नजर आ रही है ना, ये मस्त सी स्क्रीन आपको नजर आ रही है, तो आप इसको देख करके ही आंसर करो यार, है ना, मुझे क्या देखना है, ठीक है, मुझे क्या देखना है। चलो <clears throat> तो myxoedema is caused due to the scarcity of which of the following. Okay, myxoedema निम्नलिखित में से किस हार्मोन की कमी के कारण होता है?
हम्म, तो ठीक है गुलनारा खान, यस ये मेरा पर्सनल अपना चैनल है ताकि यहाँ पर मैं फ्री ऑफ द माइंड होकर के आप लोगों से मुखातिब हो सकूँ, अपनी बात कह सकूँ, आप लोग मुझसे जुड़ सकें, because teaching in the sharing of idea that is the discussion as well. Okay, so बस ये समझ लेना कि मैं यहाँ खुल के अपनी मर्जी से जो बोलना है बोल सकता हूँ, पढ़ा सकता हूँ। ओके, मुझे ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, है ना, जो मुझे पढ़ाना है मैं पढ़ाऊँगा, जितना पढ़ाना है उस तरह से करके। तो बस आप लोगों के सपोर्ट की यूँ ही ज़रूरत है। ओके, हम्म, सर मैंने जो बताया था वो सही था। ओके, नेहा शुक्ला क्या बताया था आपने? <clears throat> हाँ बिल्कुल सही था। जूजैंथनी जो है, हाँ उसका टाइप था बिल्कुल जूजैंथनी है। और उसके अलावा जो देखिए और भी बहुत से एल्गी होते हैं जो रंग बिरंगे होते हैं, जो कोरल रीफ के ऊपर जमा हो जाते हैं। तो डिफरेंट टाइप ऑफ कलर्स और chroma okay appears on coral reef, है ना, तो वो वाला जो हो गया था नीलोफर अंजुम ए आंसर। ओके जाके दैट्स गुड। तो यहाँ पर जो सही आंसर है नीलोफर का है, जैनब मेहर का है। ओके, राविस क्लासेस निहारा वाला जैना, वेलकम है निहारा। ओके जैनब, जैनब, ओके चलिए बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका थायरोक्सिन है। अगर थायरोक्सिन हार्मोन थायराइड ग्लैंड से कम निकलेगा तो ऐसा मान करके चलिएगा एक काइंड ऑफ हाइपोथायरोक्सिन हो जाता है, हाइपोथायरोक्सिन का टाइप का हो जाता है कम निकलना, और जिसकी वजह से क्या होता है बहुत सी दिक्कतें आने लगती हैं, बहुत सी डेफिशिएंसी डिजीजेस होने लगती हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो आप लोगों का क्या है, थायरोक्सिन है। देन ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन बड़े काम का हार्मोन है। ओके, ऑक्सीटोसिन हार्मोन को आप बोलते हैं कौन सा हार्मोन, लव हार्मोन। देखिए इसी को आप बोलते हैं लव हार्मोन। ओके, मैं मजाक में कई बार बोलता भी हूँ, वो मजाक भी नहीं है। और इसी को जो है आप कडल हार्मोन बोलते हैं। कौन सा हार्मोन बोलते हैं, कडल हार्मोन बोलते हैं। कडल हार्मोन का मतलब होता है जिसको आप कभी गले लगाते हैं, ओके, तो जो एक फील आता है। अब अदरवाइज मत ले लीजिएगा, आप किसी को भी गले लगा सकते हैं, आपका बच्चा हो सकता है, भाई बहन कोई हो सकता है, हस्बैंड भी हो सकता है, ओके, वाइफ हो सकती है, ओके, या फिर जो है आ, कोई भी हो सकता है, दोस्त हो सकता है। जो गले लगाने से जो फील आता है ना, ओके, वो इसी हार्मोन की वजह से आता है। इसलिए कहा जाता है कि ये हार्मोन ठीक ठाक रहना चाहिए बॉडी में, ओके, क्योंकि इमोशंस भी ज़रूरी होते हैं इंसान को साबित करने के लिए वो इंसान है, समझ रहे हैं ना। <clears throat> लव एंड कडल हार्मोन इसी को कहा जाता है। ओके, गले से लगाने से लग जाओ गले, है ना, तो फिर ठीक है, अब गले मतलब ठीक है लगा लीजिए जिसको लगाना है। एनीवे अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये आप देख रहे हैं। ओके, जल्दी से आंसर करेंगे कि क्या आंसर इसका होना चाहिए, ठीक है। चलो, तो एना सॉरी एनारोबिक बैक्टीरियम, देखिए ये जो बैक्टीरियम वर्ड यूज होता है याद रखिएगा, that is use for the singular. किसके लिए यूज होता है, सिंगुलर के लिए यूज होता है। जी हाँ, फीलिंग किसी को भी गले लगा के आ सकती है क्या सर? अब गल फीलिंग किसी को भी लगाने का गले का मतलब ये नहीं है कि पता चला आप मेट्रो में जा रहे हैं कि बोले है ना फीलिंग आगे गले लगा लिया, है ना, ऐसा नहीं है, ठीक है। अब किसी को भी लगाने से फीलिंग थोड़ी नहीं आएगी भाई, जिसको आपका मन नहीं करता, मान लो जैसे मैं कभी मेट्रो में आता हूँ, कई बार मेट्रो से आना हो जाता है, तो अब उसको लगाने से फीलिंग थोड़ी नहीं आएंगी गले से। किसको, सुन लो पहले, देखिए मेरे साथ ऐसा होता है, शायद आपके साथ भी ऐसा होता होगा। मैं मेट्रो में बहुत से लोग चढ़ते हैं उतरते हैं और कुछ लोग बैठे होते हैं, कुछ लोगों को हम जानते तक नहीं, देखा तक नहीं, उससे पहली बार देख रहे हैं, लेकिन उससे हमारी कोई दुश्मनी नहीं, कुछ नहीं, कोई खुन्नस नहीं, फिर भी ये मन करता है दो मुक्के मारूं उसके, खींच के तो थप्पड़ मार दी, इतना गोभी जैसी शक्ल लेकर के बैठा है। देखा कुछ लोगों का तमाकू जैसी शक्ल जो हो जाती है, अजीब वो गरीब लगते हैं सच में। तो अब बताओ उसको गले से लगाने से फीलिंग थोड़ी नहीं आएगी, उसको तो थप्पड़ लगाने से फीलिंग आएगी। ये चीज़ है। हम्म। अ, सर आपकी क्लास यूनिफॉक्स लाइव पर क्यों नहीं हुई है आज आजकल? अरे नाहिद मिर्जा क्या बात कर रहे हैं, यूनिफॉक्स हमारी पोर्टल पे क्लास चल रही है, Unifox connected app, okay, Unifox connected app पर जो है क्लासेस चल रही हैं। ओके, तो uh, जो है uh, आप जो है परचेस कर सकते हैं कोर्स को वहाँ पर। अभी tgt pgt की क्लासेस चल रही हैं एक्चुअली, तो ले सकते हैं। चलो हम्म टीजीटी बायो बुक कब? हाँ अभी वेट करिए, देखो जरा मैं टीजीटी बायो की जो आपकी वो थी प्री ऑर्डर पे अभी आप लगा सकते हैं। और अभी जो है तस्वीर देखिएगा, किताब छप मतलब जो है उसका प्रिंट बन गया है, बस प्रोसेसिंग में है, जल्दी से आ जाएगी। कोई भी आपसे फॉल्स प्रोमिस नहीं किया गया है, लेकिन टाइम तो लगता है। यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका क्या है, क्लास्ट्रीडियम। Clostridium your right answer. और यहाँ पर लिखा है कि सेल्फ लैंड, सेल्फ लैंड का मतलब होता है फ्री लिविंग, जिसमें कोई किसी की दखल अंदाजी ना हो। फ्री लिविंग का मतलब इंडिपेंडेंटली रह सकता है और हर किस, है ना। तो यहाँ पर जो सही आंसर है क्लास्ट्रीडियम है। ओके ओके, मैं यूट्यूब पर क्लास की बात कर रही हूँ। नाहिद मिर्जा यूट्यूब पर भी क्लास जल्दी ही होगी, ठीक है, आ, उसमें भी होगी। एक्चुअल में क्या है ना, मेरी I S P C S में क्लासेस बहुत ज़्यादा चल रही हैं। देन अभी आ, जो है आ, आप में जो लोग गोरखपुर के हैं, ओके, वो मुलाकात कर सकते हैं। ओके, मैं नौ अगस्त को, है ना, आठ अगस्त को निकल जाऊंगा, ओ सॉरी नौ सितंबर, है ना, नाइन सितंबर को गोरखपुर में मुलाकात होगी आप लोगों से I S P C S के बैचेस में, धी IAS में। ओके, हाँ, तो धी IAS, ओके, धी IAS में आप लोगों से मुलाकात होगी गोरखपुर, वो गोरखपुर बहुत जल्दी। ओके, मैं आठ तारीख को मेरा टिकट है। ओके, नौ तारीख में वहाँ पर मेरी क्लासेस होंगी। जो लोग आप गोरखपुर के आसपास के हों तो आप चाहें तो मुलाकात कर सकते हैं। ओके, हाँ, रूबरू देख सकते हैं वैसे ही। ओके, चलिए खैर, तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका कौन सा क्लास्ट्रीडियम है। Clostridium your right answer. Which of the following is called artificial silk? आपको बताना है कि among all these option, okay, which one is called the artificial silk. Okay, artificial silk उसको कहा जाता है। ओके, हम्म, हम फीलिंग ले गए सर, तभी तो हमारा आंसर रॉन्ग हो गया। कहाँ कहाँ है ना, ठीक है चलो। Good luck for your future and above. शुक्रिया Nilofar, thank you so much. Okay, thank you. तो निम्नलिखित में से किसे कृत्रिम रेशम कहा जाता है? कृत्रिम रेशम, ये रेशमी जुल्फें सरवती आंखें, तो वो जो है एक तशबीह की जाती है कि ये तुम्हारी रेशमी जुल्फें है ना। तो जो रेशमी जुल्फें क्यों कहा जाता है? क्योंकि रेशम बड़ी खूबसूरत नजर आती है, इसलिए उसका जो है तशबीह की जाती है उससे। तो जो रेशम है, रेशम जो ओरिजिनल होती है आप सब जानते हैं, जो नेचुरल सिल्क है वो सेरीकल्चर, ओके, सेरीकल्चर से प्राप्त की जाती है, जिसको आप बोलते हैं रेशम कीट का पालन करना। ओके, वो तो होगी नेचुरल, बट इतनी रेशम आप कहाँ से लाएंगे, क्योंकि ओरिजिनल रेशम, रेशम काफ़ी महंगी मिलती है। तो आप सस्ती वाली रेशम बताओ जो लोग वैसे रेशम ला करके देते हैं। तो ऑप्शन है आपका स्टायरिन, दूसरा ऑप्शन है रेक्सिन, देन क्या है क्लोरोजेलिनोल, देन क्या है रेयॉन। तो बताएंगे जरा कौन सा आंसर यहाँ पर आप लोगों का सही होना चाहिए। Okay, which one your right answer guys? दो गोरखपुर जा नहीं, अशोक शर्मा नहीं भाई, मैं पिछली बार जब जाने वाला था तो वो जो है प्रीपोन्ड हो गया था। एक्चुअली मेरी क्लास जो है वो लक्ष्मी नगर ध्येय इसमें चल रही थी, लक्ष्मी नगर। अभी मेरा जो है रीशेड्यूल हुआ था 9 सितंबर से लेकर के मैं जो है कब तक, आ, मेरे ख्याल से वहाँ 27 या 26 के आसपास तक रहूँगा। ओके, इतने दिन मेरी क्लासेस वहाँ पर हैं। ओके, वहीं से आपको लाइव क्लास मिलती रहेगी, डोंट वरी अबाउट दिस, बस आप लोग बने रहिएगा वहाँ से ही। ओके, लाइव जो है मैं आ जाऊँगा, तो डोंट वरी अबाउट दिस, ठीक है। हाँ, वहीं वहीं से क्लासेस होती रहेंगी। जिन लोगों ने जो है जो कोर्स लिया है भरोसा करके, ओके, उन लोगों का जो है कोर्स बिल्कुल टाइम पर कंप्लीट कराने वाला हूँ मैं। ठीक है, चलिए। तो साजिया खानम, वालेकुम अस्सलाम साजिया। ओके, हाँ, तो सही आंसर आपका रेयॉन है, रेयॉन। ये इकलौता ऐसा आर्टिफिशियल फाइबर है। देखिए ये है तो आर्टिफिशियल फाइबर, कैसा ये आर्टिफिशियल फाइबर, बट बनता किससे है, नेचुरल से है। ये आर्टिफिशियल फाइबर तो है, आर्टिफाइ आर्टिफिशियल फाइबर यानी कृत्रिम रेशा है, ये कृत्रिम रेशा या तंतु है, बट बनता किससे है, सेल्यूलोज से बनता है। किससे बनता है, सेल्यूलोज से बनता है। और सेल्यूलोज आप सब जानते हैं प्लांट से प्राप्त किया जाता है। तो ये एक ऐसा आर्टिफिशियल फाइबर है जो है तो आर्टिफिशियल बट बनता किससे है, नेचुरल फाइबर से बनता है। आई होप समझ रहे होंगे आप। ओके, ठीक है। आफरीन तबस्सुम, वालेकुम सलाम डियर आफरीन, कैसे हो? हम्म जैनब, ओके, खान बायोलॉजी क्लासेस। चलिए, तो अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर है। अगला सवाल आंसर करेंगे, क्या होगा इसका answer. Which of the following fibres is used to making parachute, ropes and sleeping bags. आपको बताना है पैराशूट, रस्सी और स्लीपिंग बैग बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस फाइबर का, किस फाइबर का uh, जो है प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है आपका रेयॉन, दूसरा है नायलॉन, तीसरा है आपका पॉलीएस्टर, देन लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, यानी ये सारे के सारे। जल्दी से बताएं आंसर कौन सा सही आंसर होगा, सेरिकल्चर या मोरिकल्चर? हाँ, मोरिकल्चर शहतूत का कल्चर होता है, लेकिन हाँ वो एसोसिएटेड है किससे, सेरिकल्चर से। यस, वेरी गुड राविश क्लासेस। ठीक है भाई, हैप्पी पीपल गुरु, प्रणाम गुरुदेव, ओके प्रणाम भाई, ओके <clears throat> चलिए, थैंक्स फॉर कमिंग। इसी तरह से आप आते रहें। ओके, देखिए बफरिंग तो नहीं हो रही है। रिजवान, ओके, यूनिफॉक्स लाइव पर क्लास क्यों नहीं आ रही है सर? रिजवान बस यूनिफॉक्स पे भी क्लास आएगी, अभी यहाँ पे क्लास प्रोवाइड कर रहा हूँ और जो है यूनिफॉक्स पे भी क्लास आएंगी। ओके ठीक है, आप दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और देन यार इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवा देना। आप अगर दस दस पाँच पाँच भी सब्सक्राइब कराओगे ना तो बढ़ता चला जाएगा एक कारवां यूं ही। ओके चलिए, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर सही आंसर जो है वो आपका कौन सा है? Your right answer is the nylon, Nilofar, yes very good. Okay Ashok Sharma, buffering हो रही है, क्या बात कर रहे हैं? बफरिंग मेरे ख्याल से तो नहीं। चलो Zainab Mehar, okay, happy people, Ashok, okay, Sanjali Gangile. तो रेगुलर आप लोग आएंगे तो जो है यूं ही क्लास चलती रहेंगी। ठीक है। हम्म बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जो सही आंसर आपका नाइलॉन है। Okay, nylon is the first artificial fibre, याद रखिएगा फर्स्ट आर्टिफिशियल फाइबर है ये। सबसे पहले जो फाइबर बनाया गया, जो इंसान ने बनाया, वो फर्स्ट आर्टिफिशियल फाइबर है आपका कौन सा? Nylon. Nylon is the first artificial fibre, nylon is the first artificial fibre. समझ में आ गई बात ये? आरती हेलो सर, लेट हो गई मैं, कोई नहीं, ओके देर आए दुरुस्त आए आरती, ओके वेलकम है आपका। ओके चलिए, बस यूं ही पढ़ाई करते रहो। ओके, अपना अपने घर वालों का नाम रोशन कीजिए, हम लोगों का भी नाम रोशन हो ही जाएगा। देन आप खुद सेल्फ कॉन्फिडेंट जब होंगे ना और अच्छा करेंगे, खुद ही कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। तो अगला है vacuoles are bound by definite membrane in plant cell called. आपको बताना है पादप कोशिकाओं में रिक्तिकाएं एक निश्चित झिल्ली से बंधी होती हैं जिन्हें क्या कहा जाता है। देखिए <clears throat> जब आपने ये प्लांट सेल देखी होगी तो प्लांट सेल की जो बनावट होती है, जैसे मैंने आप लोगों को बना करके भी दिखाया होगा कई बार, कुछ इस तरह की होती है जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। ओके, और इसमें जो होती है फिर जो सेकंड लेयर होती है, सबसे बाहर की क्या है, सेल वॉल है, देन ये क्या है, सेल मेम्ब्रेन है, सो, है ना, सेल वॉल। अब इसके अंदर क्या होता है कि एक और वैक्यूल होता है, ओके, एक और वैक्यूल होता है इस तरह का, ऐसे बड़ा सा इस तरह से करके। तो ये वाली जो झिल्ली होती है जो वैक्यूल बनाती है, वैक्यूल तो ये अंदर वाला हो गया, ओके वैक्यूल। तो आपको बताना है वैक्यूल की जो झिल्ली होती है इसका नाम क्या होता है। ऑप्शन है आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, दूसरा है tonoplast, cell wall, plasma membrane. Okay very good, बहुत बढ़िया, चलिए राइट आंसर। ओके हाँ जी, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप सारे लोग। जब क्लास होती है तब आते नहीं है सब, जब नहीं होती है तो पूछते हैं कोई। हाँ ये पूजा जायसवाल, ये दिक्कत है, सही बात है। और मैं अक्सर देखता हूँ कि टेलीग्राम पे, मेरे ही टेलीग्राम पे दो सौ ढाई सौ लोग जो है लाइव होते हैं, सौ डेढ़ सौ तो आम बात है। और जब वहाँ पे है ना मैसेज भी कर दो, मेरे ख्याल से मैसेज वहाँ पे लिंक शेयर कर दीजिए। ओके, शायद किसी ने लिंक विंक शेयर किया नहीं है। ओके, तो जो है वहाँ वहाँ कहने पर भी नहीं आते हैं, ठीक है। हाँ लिंक तो शेयर कर दिया है, खैर चलिए। तो वहाँ पर जो है <clears throat> हाँ कुछ लोगों की ये दिक्कत है, आ, मतलब काम की बात नहीं, वहाँ पे फालतू की चीज़ें ज़रूर देख रहे होंगे, कहीं ना कहीं लाइव होंगे, ओके, लेकिन जब काम की बात करो तो फिर जो है आते नहीं है। हम्म, इससे जो लगता है फिर यार क्या क्लास प्रोवाइड की जाए आपको, जब आप लोग सीरियस ही नहीं लेते हैं तो ऐसा लगने लगता है, ठीक है। हम्म, चलो <clears throat> तो यहाँ पर देखिए सही आंसर, ओके पूजा जायसवाल वो सिर्फ दिखावा कर, हाँ तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका कौन सा है, टोनोप्लास्ट है। टोनोप्लास्ट इज राइट आंसर है ना। पढ़ने वाला तो यार कहीं पर भी बैठ के पढ़ लेगा, कैसे भी पढ़ लेगा, और आपको देखिए कंटेंट पे ध्यान देना चाहिए। अगला है which material is use to make bullet proof jacket. आपको बताना है बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। बुलेट प्रूफ आजकल तो कारें भी आ रही हैं, ओके, जिसमें गोली नहीं लगती है, बुलेट का मतलब गोली है ना, तो जिसमें बोल आ, मतलब एक बुलेट प्रूफ जैकेट होती है, काफ़ी भारी होती है, ओके, लेकिन आजकल नैनो पार्टिकल्स आ गए हैं तो बुलेट प्रूफ जैकेट को हल्का करने का जो है प्रोविजन चल, मतलब जो है रिसर्च चल रही है, ओके जी बिल्कुल।
हाँ हाँ सर, टेलीग्राम पे भी बिना मतलब के, और उसमें ज़रा सारा कुछ वो होगा तो एकदम से ऐसा एहसान दिखाएंगे और इतना जो है गुस्सा ना दिखाते हैं, लेकिन जब पढ़ने की बात की जाए तो वहाँ यहाँ पे आते नहीं है, है ना। तो फिर ऐसा लगता है कि यार सीरियस नहीं है, अपने आप से किसको धोखा दे रहे हो यार, अपने आप को धोखा दे रहे हो, ठीक है। उसमें क्या हो रहा है, तो बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए आ, क्या है कि देखिए मैं आपको एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें मैं करा रहा हूँ यहाँ पर, ओके। और इसमें जो है आपको कोई कोर्स नहीं, बस डेटा डेटा की आपकी कोर्स लगती होगी, ओके। यहाँ पर कोई वो तो है नहीं कि भाई पैसे से क्लास चल रही है, क्या है, यूट्यूब की क्लास है, आराम से आप देखो, अपनी नॉलेज को बढ़ाओ, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका क्या है, केवलर है। Kevlar your right answer guys, कौन सा, केवलर। तो केवलर आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर है, ओके, वेरी गुड। चलिए अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर है, nylon threads are made up of, okay, made up of किस चीज के बने होते हैं नाइलॉन के धागे, किस चीज के बने होते हैं, पॉलीएस्टर पॉलीमर के, पॉलीएमाइड पॉलीमर, पॉलीइथाइलिन पॉलीमर या पॉलीविनाइल पॉलीमर, ठीक है। तो देखेंगे, बहुत ही अच्छा सवाल है ये। नहीं सर और बच्चों की वजह से हमें मदद छोड़े नहीं आरती, ठीक है, मैं तो रेगुलर ही रहूंगा, कोई नहीं, पढ़ने वाले अगर दस भी होंगे ना तो वही नाम रोशन कर देते हैं जी। क्वेश्चन भी नहीं भेजने देते सर जी आपको, कभी हिंदी चाहिए तो उनको कभी इंग्लिश चाहिए। हाँ, डिमांड इस तरह की करेंगे जैसे पता नहीं क्या, और जब बात पढ़ने की की जाए, यहाँ मुफ्त में हिंदी इंग्लिश दोनों चल रहा है, अच्छी चीज़ चल रही है, तब जो है उनको जो है वैल्यू का पता नहीं चलता। ओके, शेख अरीशा अरशिफा, अरशिफा ओके, वालेकुम सलाम डियर, स्वागत है आपका। हम्म हाँ, जो कमेंट नहीं करते सिर्फ पढ़ते हैं, हाँ, नहीं कमेंट की बात नहीं है, यहाँ पे वॉचिंग दिख जाती है ना, हैप्पी पीपल वॉचिंग आप देख रहे हो थर्टी सेवन थर्टी एट है ना, क्या है ये, खैर चलो, मतलब वहाँ पे इतना ज़्यादा होते हैं, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जो है सही आंसर है पॉलीएमाइड पॉलीमर, पॉलीएमाइड पॉलीमर जो है इसी के बने होते हैं, ओके, याद रखिएगा। Then देखिए भाई, अभी थोड़ा सा देख लेंगे जिन लोगों को इंतजार था, ओके, कि जो tgt pgt biology की किताब है, तो जाहिर बात है क्वालिटी को मेंटेन करने में वक्त लगता है, इसकी जो है प्रोसेसिंग चल रही थी अभी तक, ओके, तो इसका जो है कवर पेज डिजाइन हो गया है, ओके। देखिए तो इसी ये वाली तस्वीर आज जो आप देख रहे हैं यही अमेजोन पे आपको जो है आ, मिल जाएगी। तो जो लोग tgt pgt की किताब के लिए ओके इतने दिन से जो है उतावले हो रहे थे और जो इच्छुक थे और इतना वेट किया उन लोगों ने, तो अभी जो है इसको ऑर्डर कर सकते हैं अमेजोन पे, ओके। और मेरा जो टेलीग्राम चैनल है मेरे नाम से है, Dr. Sajid Ali के नाम से, जो इस किताब पे लिख रहा है, ओके, इसी नाम से जो है मेरी किताबें हैं और इसी नाम से मैं टेलीग्राम पे हूँ, इसी नाम से मैं इंस्टाग्राम पे हूँ, फेसबुक पे हूँ, फेसबुक पे मेरा पेज है, ओके, वहाँ पे आप फॉलोअप कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पे आपको मिल जाती है, ओके। तो बताइए ज़रा कैसी लग रही है किताब आपको, और ये मेरी खुद की डिज़ाइनिंग है, मतलब मैंने बोला है कि इस तरह की डिज़ाइनिंग की जाए, ओके। तो ये आपकी जो किताब रहेगी वो tgt pgt biology के लिए है और इसमें जो है वो KVS, DSSSB, NVS, GIC, UPPGT, okay, TGT, AEES, AWES है ना, नीट, जो लोग आपके भाई बहन कोई मेडिकल की तैयारी कर रहे हो उनको भी प्रैक्टिस के लिए दिला सकते हैं। 50 प्रैक्टिस सेट हैं इसमें, 50 प्रैक्टिस सेट्स हैं विद एक्सप्लेनेशन, और इसमें previous questions, expected, most expected questions का कलेक्शन इसमें है। ओके, 50 प्रैक्टिस सेट्स इसमें है। ओके, और कोई भी किसी भी, और जो आप नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हो, खास करके C S I R NET, council of scientific and industrial research, उसके अलावा जो है आरपीएससी ग्रेड 2 हो, चाहे S-TET का जो थर्ड वाला पेपर होता है लेवल थर्ड, ओके, जो पीजीटी लेवल का होता है, या एलटी ग्रेड का पेपर हो, है ना, आप ले सकते हैं अदर tgt pgt लेवल के एग्जामिनेशन के लिए। ओके, तो कैसी लगी है आपको किताब? ओके, यही किताब आप लोगों को मिलने वाली है। और देखिएगा इस किताब में मेरा खुद का एक्सप्लेनेशन है, खुद के सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। ओके, तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की उम्मीदों पर ये किताब बहुत ही खरी उतरेगी। ओके, और इसमें देखिए फिर से मैं बता दूं, 50 प्रैक्टिस सेट हैं, सेट्स हैं विद एक्सप्लेनेशन, प्रीवियस इसमें पेपर्स हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं एंड मैनी मोर। ठीक है, तो बस आप ले लीजिएगा। ओके, देन उसके अलावा देखिए, चलो आगे चलते हैं ज़रा। <clears throat> ये वाली जो किताब है रैपिड प्रो, और हाँ वो भी जो किताब है रैपिड प्रो, उसमें भी लिखा हुआ है रैपिड प्रो के नाम से ही मेरी सारी किताबें अभी आ जाएंगी। देन थोड़े ही दिन में आपको और भी बहुत से टाइटल्स देखने को मिलेंगे। धीरे धीरे जो है बहुत कुछ आप लोगों का यूं ही प्यार मोहब्बत बना रहना चाहिए। तो रैपिड प्रो, रैपिड प्रो के नाम से ये किताबें भी अमेजोन पे अवेलेबल हैं। ओके, और बहुत ही नॉमिनल से प्राइस में, जितनी इसकी कॉस्टिंग है ना छपने की, उससे बस 10-5 रुपये एक्स्ट्रा है। ओके, और जो है आप इसको ले सकते हैं। ये इसमें चैप्टर वाइज थ्योरी है, वन लाइनर क्वेश्चन और एमसीक्यूज का कलेक्शन है। और इस किताब में फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है और बायोलॉजी भी है। एंड दैट इसमें लिखा है ना, देखो chapter wise theory, chapter wise इसमें थ्योरी है। थ्योरी की किताब जो है बड़ी मुश्किल से लिखी जाती है, इसको लिखने में साल भर लगा था लॉकडाउन में जब उस जमाने में लिखा था ये। देन क्या है, इसमें वन लाइनर क्वेश्चंस हैं और एमसीक्यूज का कलेक्शन भी है। और इसमें ये अपडेटेड वर्जन है, अपडेटेड वर्जन है, इसमें बहुत से प्रीवियस एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस अपडेट कर दिए गए हैं। जिन लोगों के पास ये किताब पहले से थी तो अगर वो अपडेटेड करके कुछ चैप्टर, इसमें एक थ्योरी का चैप्टर भी जोड़ा गया है, उसके अलावा इसमें कई क्वेश्चंस, कई सौ क्वेश्चंस इसमें ऐड किए गए हैं, तो आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, अमेजोन पे अवेलेबल है ये। और हाँ ये देखिए, ये है आपकी new rapid pro environmental studies की किताब, ठीक है, रैपिड प्रो इन्वायरमेंटल स्टडीज यानी पर्यावरण अध्ययन। और इसमें है आपका चैप्टर वाइज थ्योरी है, वन लाइनर क्वेश्चन है, 30 प्रैक्टिस सेट्स हैं, उसके अलावा एनसीईआरटी की समरी भी दी हुई है। ओके, तो जिन लोगों के पास ये ऑलरेडी पहले से थी ये वाली, तो उनको लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो उनको लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ पूजा आ गई है वो, ठीक है, तो उनको लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, जो लोग न्यू है, जिन लोगों के पास ये किताब नहीं है, वो इस किताब को ले सकते हैं। ओके, और ये KVS, NVS, NTT, AWS, EMRS, okay, CTET, supertet, UPTET, S-TET, MPTET, REET, S-TET, है ना, UGC NET, junior assistant teacher, BEd entrance and other competitive examination के लिए है। ओके, इंडिया के सभी टीचिंग एग्जाम को ये कवर अप करेगी। ओके, तो जिन लोगों के पास ये वाली है ऑलरेडी अपडेटेड वर्जन, ओके, बहुत ज़्यादा जो किया गया है साइंस वाली में है, इसमें भी जो है करेक्शन किया गया है, एरर्स को दूर किया गया है, एरर फ्री है ये दोनों किताबें। ओके, बल्कि छः की छः किताबें ही ऐसे मान के चले, तो आप इन किताबों को ले सकते हैं। जिनके पास ऑलरेडी है उनको लेने की कोई खास ज़रूरत EVS वाली को है नहीं, ठीक है। हम्म ठीक है, चलिए तो अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर है। तो ये बीच में जो आप लोगों का वो इंतज़ार था ख़त्म हो गया, उसकी लिंक शेयर कर दी जाएगी अमेज़ोन की, है ना। तो जो tgt pgt biology की किताब थी जिसको बड़े मन से लिखा है मैंने, ओके, तो वो किताब जो है अमेज़ोन पे आज से मिलना शुरू हो जाएगी। थोड़ी देर में उसकी लिंक जनरेट हो जाएगी, देन उसको मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। जो लोग टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं मेरा, वो कर सकते हैं। डॉक्टर साजिद अली के नाम से, डॉक्टर साजिद अली के नाम से टेलीग्राम चैनल है मेरा। फेसबुक पेज पर भी मैं इससे हूँ, इंस्टाग्राम पर भी आप मैसेज करते हो मुझे, कहीं ना कहीं मैं आपको रिप्लाई ज़रूर कर देता हूँ, ठीक है। चलिए तो हाँ, Nilofar Ruby, I am preparing for civil services. Okay, civil services very good, keep it up. चलो आप लोग जो लोग टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनसे एक चीज़ कहूँगा कि आप लोग टीचर हैं, टीजीटी पीजीटी आप निकालें, पीआरटी निकालें, टीचर बनने के बाद में आप भी IAS की तैयारी कर सकते हैं और आपका तो और पहले सिलेक्शन होगा क्योंकि आप जो है टच में हैं, टच में हैं आप किसके, और आप भी मास्टर्स हैं यार, बीएड हैं, दुनिया भर की चीज़ें आपने पढ़ाई कर रखी है, आप में न जाने कितने लोग टीचिंग ऑलरेडी कर रहे हैं ना, तो आप भी IAS PCS निकाल सकते हैं, लेकिन पहले जॉब ले लीजिए जो जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, जिसकी आपने पढ़ाई की है, क्योंकि साइड सेफ होगी ना तो मन चंगा तो कटौती में गंगा, है ना, वही वाली चीज़ होगी, मन जो है स्थिर होगा, ओके, मन शांत आपका होगा, ओके, तो बिल्कुल है ना, चित्त को शांत रखते हुए ओके आप जो है पढ़ाई करते रहेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। तो which of the following is one of the parts of the hind brain, आपको बताना है जो पीछे का हाइंड ब्रेन है, ओके, इनमें कौन सा पार्ट है। ऑप्शन है आपका हाइपोथैलेमस, दूसरा है आपका क्या है अनुमस्तिष्क है यानी सेरिबेलम, देन क्या है कॉर्पस कोलोसम जिसको बोलते हैं महासंयोजिका, या फिर जो है स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुदंड। तो बताएं जरा कौन सा आंसर यहाँ पर सही होना चाहिए। हम्म सर टीजीटी की बुक का नाम बता दीजिए। टीजीटी बुक का नाम है टीजी, हाँ, rapid pro biology, rapid pro biology बस, या फिर मेरा नाम सर्च कर लेना डॉक्टर साजिद अली, सारी किताबें आपको दिख जाएंगे। टीजीटी पीजीटी के लिए वो वही सेम का जो है वहाँ पर इमेज लगी हुई मिलेगी, आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अभी जो है वो उसमें डिस्काउंट पे ही लगाया गया है उसको, तो आप ले सकते हैं अभी, ठीक है आरती जी। तो यहाँ पर सही आंसर हाइंड ब्रेन वाला है, जिन लोगों ने चुना है सेरिबेलम, ओके, उनका राइट आंसर है सेरिबेलम, ये वाला पोर्शन होता है और इसको ही आप स्मॉल ब्रेन बोलते हैं, इसी को आप क्या बोलते हैं, स्मॉल ब्रेन बोलते हैं, छोटा दिमाग बोलते हैं, छोटा दिमाग बोलते हैं। इस पे मारने से कई बार इंसान की मौत हो जाती है, ओके, तो छोटा दिमाग इसी को बोलते हैं। एंड बॉडी में बैलेंस बनाने का काम भी इसी का होता है, तो ये बना के रखता है बॉडी में बैलेंस। समझ में आ गई बात ये? हाँ, फ्लिपकार्ट पर तो नहीं हो पाएगा लैला, आप जो है उस पर आप वो बना लें, अमेज़ोन पे बना लीजिए अकाउंट यार, आजकल तो उसी का ज़्यादा वो ठीक ठाक चल रहा है, तो आप ले लें, ठीक है। हाँ, main parts are pons medulla है, यस वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
सर टीजीटी की बुक का नाम बता दीजिए, रैपिड प्रो बायोलॉजी, आरती बता दिया मैंने, रैपिड प्रो बायोलॉजी, ओके, ये जो है tgt pgt की बुक का नाम है। अमेज़न पे आप सर्च करिएगा थोड़ी देर में तो आपको जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। चलो तो ये हो गया भाई सही आंसर आपका सेरिबेलम है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following elements we have chemically both as a metal and non metal. Okay, देख केमिस्ट्री का क्वेश्चन है क्योंकि आपके जनरल साइंस में केमिस्ट्री एंड फिजिक्स का भी अपना एक अहम रोल है, तो उनको भी हम पढ़ते हुए चलेंगे। जो लोग आप में यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनको भी ये जो है जनरल वाली चीज़ ये समझ में आनी चाहिए, ओके, पढ़ना चाहिए, क्योंकि साइंस एंड टेक समझने के लिए जब आप उसमें पढ़ेंगे स्पेस टेक्नोलॉजी है ना, nano technology, biotechnology, defence technology है ना, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी उसमें रहता है, ICT, information and communication technology, biotechnology ये तो हो ही गया आपका, है ना, देन क्या स्पेस टेक्नोलॉजी, ओके, रोबोटिक्स है ना, इन वो सब जब आप पढ़ेंगे ना तो ये उसको पढ़ने में, ओके, समझाने में मदद करेगी ये। चलिए rapid pro biology, yes, rapid pro के नाम से ही सारी किताबें आपको मिलेंगी, नेहा शुक्ला, ठीक है। Rapid pro biology by doctor Sajid Ali, हाँ ऐसे भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है, नीलोफर, यस वेरी गुड। चलिए तो यहाँ पर बताएं भाई निम्नलिखित में से कौन सा तत्व धातु और अधातु दोनों के रूप में रासायनिक रूप से व्यवहार करता है, यानी ऐसा वो element, okay, which has both characters of metal and non metals, okay, तो है राइट आंसर इज कौन सा, आफरीन फातिमा, ए बोरोन, ओके जी, हम्म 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 तो बहुत बढ़िया आंसर आप लोगों को बोरोन, बिकॉज बोरोन क्या है, मेटलॉइड है। तो those elements which show intermediate properties of metal and non metals are called metalloids, okay. इन्हीं को आप बोलते हैं क्या, अर्ध धातुएं, क्या बोलते हैं इनको, अर्ध धातुएं बोलते हैं, okay, because they have the intermediate properties of metal and non metal and generally these are used to make the semiconductors, okay, semiconductors यानी अर्धचालक बनाने में इनका इस्तेमाल किया जाता है। समझ में आ गई बात ये? हाँ जी, boron, arsenic, germanium are the metalloids, yes, बहुत बढ़िया, आर्सेनिक भी है। फैजान अहमद यार फ्लिपकार्ट पर तो नहीं है, उसमें बड़ा झमेला रहता है अपलोड करने के लिए, दुनिया भर की चीज़ें मांगता है वो, इसलिए जो आप अमेजोन से ले लेना यार, अमेजोन पे बना लेना अकाउंट, उससे मंगा लो, क्या दिक्कत है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, which of the following is an example of immovable organism. आपको बताना है निम्न में से कौन सा अचल जीव का उदाहरण है। अचल जीव का मतलब यह है कि वो एक जगह चिपका रहेगा, मूवमेंट उसमें नहीं होगा, दूर नहीं जा सकेगा। देखिए मूवमेंट का मतलब वैसे यहाँ देखा जाए तो लोकोमोशन से है। लोकोमोशन का मतलब होता है ओके, जब कोई ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन को या कोई ऑर्गेनिज्म कह लीजिए अपनी पोजीशन को चेंज करता है। जैसे मान लो मैं इधर से इधर आ रहा हूँ, ये लोकोमोशन है, और लोकोमोशन है तो मूवमेंट भी होगा। तो we can say that all locomotion are the movement but all movements not are the locomotion, ठीक है। ये चीज़ है, हाथ का हिलना, पलकों का झपकना, चेस्ट का ऊपर नीचे होना, पेट का हिलना, these all are the movements but these are not the locomotion. But अगर मान लो मैं यहाँ से चल के यहाँ तक आया तो ये लोकोमोशन है, और लोकोमोशन के साथ मूवमेंट भी जरूर होगा, समझ रहे हैं ना। हम्म एफ्री गोल्ड फैशन, ओके शुक्रिया डियर, थैंक यू इतना ज़रा नवाजी के लिए, थैंक यू सो मच। ये तो आप लोगों का प्यार मोहब्बत है, बने रहें इसी तरह से, आगे बढ़ते रहेंगे हम लोग। ओके, ये मेरा अपना पर्सनल चैनल बनाया है आप लोगों से ताकि मैं फ्री माइंड से पढ़ा सकूं हमेशा के लिए। तो इन इस चैनल को यार सब्सक्राइब कर लेना, करवा देना और अपने स्टेटस पर लगाएं, देन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िएगा जिससे मोटिवेशन मिले मुझे, है ना। तो यहाँ पर जो सही आंसर है देखिए कौन सा है, जिन लोगों ने चुना है लीच। आपको नहीं लग रहा है यार ये जो लीच आंसर चुनने बिल्कुल गलत आंसर है। लीच तो आपके पीछे पड़ जाती है, और लीच में भी क्या है, कई जोड़ी है ना, कई जोड़ी आंखें होती हैं। Okay, several pairs of eyes are present in the leech. Okay, Hirudinaria बोलते हैं इसको। तो देखिए ये तो गलत आंसर हो गया, पानी में पीछे पीछे आ जाती है कि सात समंदर में तेरे पार आ गई, और इसमें पानी में बेटा जहाँ भी पानी में घूमेगा ना तेरी टांगों में आके लगूंगे, है ना। तो यहाँ पर जो सही आंसर कौन सा होगा देखिए, काइटन है, ये भी क्या है मूवमेंट करता है, तो ये भी आपका गलत आंसर है। देन इक्निस है, ये भी मूवमेंट करता है। Your right answer is the Euplectella, your right answer is Euplectella. निहारा वाला जेना का आंसर ठीक है, हाँ जी बिल्कुल सही है। लीच तो चलती है, अरे चलती क्या निपटा देती है, और पता नहीं जहाँ तहाँ कहाँ कहाँ लग जाती है वो। ओके चलिए, आजकल लीच थेरेपी भी चल रही है। हाँ तो लीच मूवमेंट करती है पानी में यार, और नॉर्मल बाहर रखो तो भी मूवमेंट करती है, इस तरह से ऐसे करके नहीं करती है, ऐसे ऐसे करके जो चलती है हालत पतली कर देती है वो। तो यहाँ पर जो यूप्लेकटेला है ये आपका सही है, क्योंकि दीज ऑल आर द, है ना, these Euplectella is the sponge. Okay, क्या है ये, स्पंज है, और आप सब जानते हैं स्पंज को जो रखा गया है फाइलम पोरीफेरा में रखा गया है। ये these all are the aquatic and these are present on the substratum in the ocean. Okay, जो नीचे रहते हैं। एंड एक चीज़ और मैं बता दूं, बड़ी मस्त बात है, जो यूप्लेकटेला है ना जापान में, जापान में लोग इसको मोहब्बत के सिंबल में देते हैं। ओके, गिफ्ट में देते हैं, मोहब्बत के सिंबल में देते हैं कि ले, जब किसी की इंगेजमेंट वगैरह होती है तो लोग इसको मोहब्बत में गिफ्ट करते हैं, और देखने में बड़ा वाहियात लगता है ये, बट लेकिन जापान के लोगों में है। ओके, इसको ऐसा वैसा आशिक तो दे भी नहीं पाता, ठीक है, अच्छा खासा महंगा मिलता है क्योंकि समुद्र में से इसको निकाल के लाया जाता है, देख रहे हैं। तो हर उस चीज़ की कदर बढ़ सकती है जिस चीज़ की डिमांड बढ़ जाए, समझ रहे हैं ना। तो देख रहे हैं इस यूप्लेकटेला के भी मजे हैं, मोहब्बत के सिंबल में यूज हो रहा है। जिस तरह से अपने यहाँ ताजमहल देते हैं लोग, है ना, वो खरीद करके कि ताजमहल खरीद दिया, मुमताज बन गई वहाँ पे, ठीक है, चलो खैर, तो ये हो गया। अगला सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर है, फिजिक्स का सवाल है ये, और बहुत ही आसान सा है। Water drops are spherical because of, आपको बताना है पानी की बूंदें गोलाकार होती हैं क्योंकि, ओके, पानी की जो बूंद है ऊपर से गोलाकार नहीं आती, आते आते गोलाकार हो जाती हैं, क्यों वह है। तो what is the reason behind of this? Option है आपका विस्कोसिटी, डेंसिटी, पोलरिटी, विचार है ना, पोलरिटी विचारों की भिन्नता नहीं है, ओके, ऐसी पोलरिटी लिख लेना। देन क्या है, सतह तनाव, ओके, सतह तनाव। तो which one your right answer? Sir Amazon पर कैश ऑन डिलीवरी नहीं आ रहा। देखिए कैश ऑन डिलीवरी नहीं होगा उसमें फैज़ान, uh, कोई नहीं, आप वैसे ही कर दो यार, ऑनलाइन कर दो, क्या दिक्कत है। ए, आजकल इतना, आजकल तो सब लोग एडवांस हैं यार, ठीक है, कर दो, ऐसे ही कर दो, हैं। चलो भाई बहन का किसी का ले ला करके कर देना, पेटीएम वेटीएम से किसी से हो जाएगा तो यूपीआई वगैरह से या फिर ऑनलाइन बैंकिंग से, ठीक है। चलो सरबोस का क्या करते हैं गुरुदेव आए हैं, मोहब्बत में सराहने रख करके सोते हैं उसे, और बताओ क्या करेंगे।
मतलब हद है, मतलब मैंने इतनी बात बताई है तो आप लोग कहाँ तक का थिंक कर रहे हैं, उसका क्या करते हैं, दुल्हन क्या करती होगी उसका, है ना, और कौन क्या करता होगा, भाई उनकी मर्जी है जो, जो कुछ भी कहना, आ, मतलब देने वाला दूसरा, लेने वाला दूसरा, यूपले कटेला किसी और का, है ना, मतलब टेंशन आपकी हद है। तो पानी की बूंदें गोलाकार होती हैं, ठीक है। देखिए उसमें जो है दीपिका कैश ऑन डिलीवरी आता ही नहीं है, आ ही नहीं रहा है जब से लॉकडाउन लगा है ना, जब से कोरोना फैला है ना, कैश ऑन डिलीवरी है ही नहीं, कैश ऑन डिलीवरी है भी नहीं। ओके सर, आज आपने ऐप पर टीजीटी साइंस की क्लास क्यों नहीं ली? ओके, कुछ तो मजबूरियाँ नहीं होंगी। आरती कल क्लास होगी आपकी और लंबी क्लास होगी कल। ओके, बहुत ही अच्छे से क्लास होने वाली है कल। ठीक है, चलो। हम्म, तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका कौन सा है? Surface tension. कौन सा है? Your right answer is the surface tension. कौन सा आंसर है? Surface tension. हम्म आ, सर मार्केट में मिल जाएगी बुक कहीं पर? नहीं भी मार्केट में नहीं मिलेगी यार, मार्केट में नहीं मिलेगी, ले लो यार वहीं से ले लो। ठीक है, चलो अगला सवाल है नेल पॉलिश रिमूवर कंटेन्स। देखिए होगा, अच्छा बहुत से लोगों को आप देखना सच में ऐसी ऐसी डिजाइनिंग नाखून पे बनाते हैं, घंटों तक नाखून पे डिजाइनिंग चल रही है, काश इतनी देर पड़ा होता तो कितने कंसेप्ट क्लियर हो गए होते। लेकिन कुछ लोग नाखून को जो है, नाखून कुछ तो ऐसा नाखून ऐसे बना लेते हैं, सच में ऐसा लगता है नाखून को देखा फांसी देने वाला जल्लाद। तो खैर, तो नेल पॉलिश रिमूवर कंटेन्स, जानने की इच्छा रुकने नहीं देती गुरुदेव, हाय हाय, है ना, <laughs> देख रहे हो। खैर चलो, नेल पॉलिश रिमूवर में क्या शामिल होता है, यानी जो नेल पॉलिश आप लगाते हैं, नेल पेंट वगैरह, ओके, उसको छुटाना पड़ जाए, ओके, तो आप किस चीज़ से छुटाएंगे? बेंजीन, दूसरा ऑप्शन है एसिटिक एसिड, देन क्या है एसीटोन, देन क्या है पेट्रोलियम ईथर। देखिए एसी एसिटिक एसिड को आप जो है क्या है इथेनोइक एसिड भी बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं? इथेनोइक एसिड बोल देते हैं इसको, ठीक। चलो तो बताएं जरा कौन सा आंसर आप लोगों का सही होना चाहिए भैया। ओके वेरी गुड सर, इनको बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है। आ, हम्म ठीक है, हम्म <clears throat> आंसर बताएं जरा, नेल पॉलिश रिमूवर में क्या शामिल है? ठीक है, benzene, acetic acid, acetone, petroleum ether, petroleum ether. Okay, isopropyl acetone ठंडा ठंडा होता है, हाँ हाँ आपने महसूस किया होगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो कौन सा है? कैसी कैसी डिजाइनिंग बनाते रहते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर है आपका एसीटोन। कौन सा है? एसीटोन। तो एसीटोन से आप छुटाते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हकीकत में वैसी नहीं होती जैसे आपको लगती हैं। जैसे कई बार आपने देखा होगा फिल्मों में कि रुमो रुमाल पे जो है क्लोरोफॉर्म डाल करके, क्लोरोफॉर्म क्या होता है C S C L three, कि क्लोरोफॉर्म को डाल करके रुमाल पे सुंघाने से बेहोशी जारी हो जाती है, कि बेहोश हो जाता है इंसान। ओके, तो रियल में ऐसा होता नहीं है, लाई है ना, मैंने कई बार सूंघ के देखा है, ऐसा होता नहीं। हाँ, क्लोरोफॉर्म में एक चीज़ और मिलानी पड़ती है, उसे सुंघाने से बेहोश हो जाता है, लेकिन वो चीज़ क्या होती है मैं आपको बताऊंगा नहीं, ठीक।
एंड अगर ऐसे बेहोश होता है ना सच में, कुछ लोग तो ऐसा सोचते हैं काश मुझे क्लोरोफॉर्म मिल जाए ना तो पता नहीं किसे किसे बेहोश कर दूं, है ना, उसे भी कर दूं, फिर उसे बेहोश कर दूं, और पता नहीं जहाँ तहाँ कहाँ कहाँ बेहोश कर दूं। तो अच्छा है कि ये जो है एक तो ईजिली मिलता नहीं है, और मिल जाए तो वो ऐसे काम नहीं करता। और ठीक है चलो, तो अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। ओके, और which acid is used in the body to help digestion. बहुत ही बच्चों वाला आसान सा सवाल है, जल्दी से इस पर टाइम नहीं लगाएंगे, आंसर करते हैं। ओके, हाँ करके देखा है मैंने भी, सूंघ करके देखा है दीक्षा राणा, लेकिन आप बेहोश नहीं हुई होंगी, मेरी गारंटी है ऐसा, ठीक है। हम्म सर उससे नेल आर्ट बोलते हैं। हाँ हाँ नेल आर्ट मतलब वही जो उसमें बना दिया, हाँ नेल आर्ट होती है। बहुत से लोग डेंटिंग पेंटिंग क्या क्या होता है वो पेडिक्योर मैनिक्योर और उसमें जो है टाइम वेस्ट करते हैं, अपना करवाते हैं। एनीवे, पाचन में सहायता के लिए शरीर में किस अंग का आ, किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर कुछ है नहीं। आ, सही आंसर चलिए देख लेते हैं कौन सा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बोले तो एच सी एल। ओके, तो your right answer is H C L. Hydrochloric acid कहाँ पे बनता है? पेट में बनता है। हम्म पेट में बनता है जी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, नेक्स्ट। अच्छा हाँ देखो ये पेट है। आ, किसी को घमंड हो रहा हो कि मैं क्या हूँ, है ना, मैं बड़ी सुंदर हूँ, मेरे यहाँ पे तिल है, या फिर जो है मैं बड़ा हैंडसम हूँ, छः फीट तीन इंच हाइट है, औकात देख लीजिएगा ऐसी ही होती है, अंदर से यही पुर्जे और यही सामान निकलेगा, जैसे कि आप इसमें आप देख रहे हैं। तो ये वाला जो है इधर आप ये जो देख रहे हैं साइड में, ये पेट है। पेट आपको छोटा लग रहा लग रहा होगा, समझ लेना बेचारे का खाली पेट है। ओके, और ये जो बड़ा सा आप देख रहे हैं लाल लाल सा, ये क्या है? लीवर है। और लीवर को आप बोलते हैं जिगर, बोलते हैं जिगर का टुकड़ा, यानी मेरे लीवर का टुकड़ा, तो वही है। अगला सवाल आप लोगों का, कुछ लोग तो सच में ऐसे ऐसे लोगों को जिगर का टुकड़ा बोलते हैं, सच में ऐसा लगता है कि जिगर का टुकड़ा तो दूर की बात, सच में कान का टुकड़ा भी नहीं है तो, लेकिन फिर भी वो जिगर का टुकड़ा, और जिगर का टुकड़ा देखो तो ये है इतना बड़ा टुकड़ा। Anyway, the most abundant protein in the animal world is, आपको बताना है कि जंतु जगत में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा है। ऑप्शन है आपका ट्रिप्सिन, कोलेजन, हीमोग्लोबिन, इंसुलिन। बताएं भाई। आ, मैं तो हैंडसम गुरुदेव आपकी तरह, हाँ हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन मन को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है। ठीक है, ख्याल अच्छा है भाई, ठीक है, मन मन में आप किस दूसरे को लगते नहीं लगते मैटर करता है। आ, जैसे आप हो मेरे जिगर का टुकड़ा है, है जिगर का टुकड़ा अगर होता तो फिर इसकी वर्थ लगा दिया आपने। चलिए ठीक है, शुक्रिया, थैंक यू सो मच। <clears throat> तो भाई बताएंगे जरा जंतु जगत में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा है? ट्रिप्सिन, कोलेजन, हीमोग्लोबिन या insulin. Hemoglobin is also the protein, okay, which present in the blood, okay, due to the presence of hemoglobin RBC appears red, okay, बहुत बढ़िया। जिगर के छल्ले, हाँ पता नहीं ये समझ में नहीं आया कि ये जिगर के छल्ले क्या होते हैं, ठीक है, हाँ, और ऐसे ऐसे छल्ले जिगर के घूम रहे हैं, सच में देखने में ऐसा लगता है छल्ले थोड़ी ना टायर हैं पूरे, लेकिन फिर भी उनको लगता है कि वो जिगर के छल्ले हैं। एनीवे, तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो आपका कौन सा है? Collagen. Okay, collagen is your right answer, that is the most abundant protein in the animal world. Okay, तो आप लोगों का ये फंडा क्लियर हो गया होगा ना। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, how does the pH change from the mouth to the anus in the digestive system. आपको बताना है पाचन तंत्र में ओके पीएच मुंह से गुदा तक कैसे बदलता है। जो पीएच वैल्यू होती है हमारे मुंह से हमारी एनस तक जो है वो बदलता चला जाता है। तो आपको बताना है कि आ, कैसा होता है। क्या वो पहले एल्कलाइन होता है फिर एसिडिक हो जाता है फिर एल्कलाइन होता है, या फिर पहले जो है वो एसिडिक होता है फिर एल्कलाइन होता है फिर एसिडिक हो जाता है, या फिर पहले एसिडिक होता है एल्कलाइन होता है, या फिर एल्कलाइन से एसिडिक हो जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ठीक है। चलो हम्म, गोल गोल होते होंगे छल्ले, खैर चलो जिगर के छल्ले मेरे, हाँ ठीक है चलो जी बहुत बढ़िया। क्या जी बिल्कुल कोलेजन आफ्टर सर्टेन एज हाँ रिड्यूस होने लगता है। हैप्पी पीपल, ठीक है भाई, खुशी रहना चाहिए, आपने नाम बहुत अच्छा रख रखा है। तो चलिए पाचन तंत्र में, पाचन तंत्र में पीएच मुंह से गुदा तक कैसे बदलता है, तो यहाँ पर आंसर बताएंगे जरा कौन सा है। नुसरत फातिमा, हम्म, यहाँ पर जो सही आंसर है देखिए पहले हमारा जो एसिडिक होता है और आखिर में जो हो जाता है बेसिक हो जाता है, इसलिए answer right answer should be C. Okay देखिए सी है, सी ऑप्शन है और सी आप लोगों का सही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि देखो हमारा जो मुंह होता है, मुंह में जो सलाइवरी अमाइलेज होता है और जो है लाइसोजाइम एंजाइम रहते हैं, जो हमारी मुंह की लार होती है उसमें सलाइवरी अमाइलेज होता है, तो लार का जो पीएच वैल्यू लगभग लगभग 6.8 के आसपास होता है, जो कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट कर देता है माल्टोज में, खास करके स्टार्च को और ग्लाइकोजन को। तो हम कह सकते हैं कि that is the slightly little bit है ना, मतलब कह सकते हैं less than pH value of 7, so that is the acidic in nature. Then फिर आपका जो है आगे चल के जो एंजाइम्स निकलते हैं पेनक्रियाज वगैरह से, उनका नेचर बेसिक हो जाता है आगे चल के। ओके, वैसे तो पेट में हमारे एसिड भी रहता है, तो पेट तक हमारे जो नेचर रहता है वो एसिडिक नेचर का रहता है। जैसे ही फिर आ, मतलब जो है आगे बढ़ता है, ओके, जो सक इसमें पहुंचता है छोटी आंत में, तो वहाँ से फिर नेचर आगे को जो बढ़ना शुरू हो जाता है कैसा, बेसिक नेचर हो जाता है। तो your right answer is okay C, C answer है, ठीक है। आ, सीमा को है सर मैं आ गई, ओके वेलकम है आ, सीमा, ओके वेलकम है, आप रेगुलर आइएगा, ठीक है। हाँ, सचिन राज सिंह चौहान, सचिन राज सिंह चौहान, ओके शुक्रिया sir, thanks for coming, okay see your right answer, बहुत बढ़िया। जो लोग IAS PCS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी जो है बहुत ज़रूरी है। अगला सवाल है, which one is an alkaline among the following, निम्नलिखित में से कौन एक क्षारीय है, इनमें से कौन सा एक क्षारीय है? ऑप्शन है आपका विनेगर यानी सिरका, दूसरा है सलाइवा, तीसरा है अमोनिया, देन क्या है एसिड रेन यानी अम्लीय वर्षा। नेचर बताना है कि इनमें से कौन सा क्षारीय नेचर का होगा। सर CTET साइंस की क्लास प्रोवाइड करा दीजिए प्लीज़। विशी संधू वो प्रोवाइड कराई जाएंगे आपके यूनिफॉक्स लाइव क्लासेस पर। यूनिफॉक्स का लाइव क्लासेस को आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पर भी मिलेंगे। ओके सर, ऐप पर क्लास शुरू हो गई हैं? हाँ बिल्कुल हो गई हैं। ओके जी, तो उस पर तीन क्लासेस मेरी हो चुकी हैं, कल चौथी क्लास होगी, आज किसी कारण से हो नहीं पाई। तो जो लोग tgt pgt का कोर्स लेना चाहते हैं, यूनिफॉक्स कनेक्टेड ऐप को डाउनलोड करके अभी आ, साजिद साजिद 75 का जो है कोड लगा लेना, जिससे आपकी 75% फीस कम हो जाएगी। ओके, कोड वैसे इतना है ये साजिद 75, ओके, तो 75% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा tgt pgt के कोर्सेज में, ठीक है। चलो हम्म, अलका मालवीय चाय मेरे लिए, ओके शुक्रिया, thank you so much. Okay वैसे मैं पीता नहीं हूँ लेकिन आप इतनी मोहब्बत से दे रहे हैं तो बिल्कुल पी लेंगे, ठीक है। चलिए अगला है, which science is sometime called central science. किस विज्ञान को कभी कभी केंद्रीय विज्ञान कहा जाता है? ऑप्शन है आपका फिजिक्स, दूसरा ऑप्शन है आपका केमिस्ट्री, देन क्या है बायोलॉजी, देन क्या है जियोलॉजी। तो बताएं जरा यहाँ पर कौन सा आंसर सही होना चाहिए। हाँ अच्छा, हाँ इसका आंसर एक मिनट एक मिनट, आ, इसका आंसर जो था निम्नलिखित में कौन सा क्षारीय है, सही आंसर आपका अमोनिया था। यहाँ पर सही आंसर था आपका सी अमोनिया। ऐसा लगता है ये सोनिया की छोटी वाली बहन अमोनिया, ठीक है। तो अमोनिया जो है वो आप लोगों का सही आंसर है, क्योंकि विनेगर में जो है खुद नाम से जाहिर हो रहा है, विनेगर में एसिड होता है, एसिटिक एसिड। विनेगर में कौन सा एसिड होता है? एसिटिक एसिड होता है, ओके याद रखिएगा। और सलाइवा में जो होता है आपका मुंह का नेचर आपको पता था ही, मैंने अभी बताया था, पीएच वैल्यू 6.8 होता है। एसिड रेन में अम्लीय वर्षा होती है, जब वर्षा के जल का पीएच मान लेस देन हो जाए 5.6 या उससे और कम तो उसको हम एसिड रेन कंसिडर करते हैं। समझ में आ गई बात ये? तो ये हो गया, इसका आंसर जो है अमोनिया था। अगला सवाल है तो क्या है, which science is sometime called central science, किस विज्ञान को कभी कभी केंद्रीय विज्ञान कहा जाता है? केंद्रीय विज्ञान कहा जाता है। ऑप्शन है आपका फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है और जियोलॉजी है। तो बताएं जरा गाइस कौन सा सही होगा। तो मैंने तो ले लिए हैं कोर्स, आपसे पढ़कर बहुत अच्छा लग रहा है, आ, अपने साइंस को बहुत इजी बना दिया है सर। नहीं शुक्रिया डियर आरती, ये तो आपका बड़प्पन है, आपकी मेहनत है। मैं बस सिर्फ कोशिश करता हूँ कि आपको आ, किसी भी तरह से इजी लैंग्वेज में आपको वो चीज़ें मिल जाएं और आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएं, मेरी यही ख्वाहिश रहती है। ओके, और उसको बहुत टिपिकल बना के नहीं पढ़ना है, सिर्फ मान लो आप जो है ऐसी पढ़े चले आ रहे हैं जो आपको समझ में ना आए तो उस पढ़ने से क्या फ़ायदा है ना, क्योंकि एग्जाम में फिर दिक्कत हो जाएगी। Uh, मैंने परसेंटेज गलत भर दिया है तो कॉम्प्लिकेशन होता है क्या सर? नहीं कोई नहीं, वो बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। ओके, उस दौरान एलिजिबिलिटी पूरी होनी चाहिए आपकी, ठीक है। चलो तो यहाँ पर जो सही आंसर है देखिए कौन सा होगा, तो your right answer is chemistry. Okay chemistry, क्योंकि दुनिया में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो बनी हुई हो और उसमें केमिस्ट्री ना हो, चाहे आपके बायोलॉजिकली चीज़ें हों, चाहे आपका फिजिकली चीज़ें हों, जो भी चीज़ मौजूद है, everything, each and everything which present in the world, okay, और universe is made up of the elements. Okay, so हम ये कह सकते हैं कि आ, वैसे भी बोलते हैं ना कि anything which है definite mass and occupy the space is called matter. तो कोई भी मैटर हो बिना एलिमेंट्स के तो नहीं बनेगा, एलिमेंट्स में एटम लगे होंगे और जाहिर बात है इन सब में जो है वो केमिस्ट्री आ जाती है। तो चाहे वो आपकी फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, जो भी फिजिकल चीज़ें होंगी वो उसी में होगी। ओके सर, आपके वालिद की तबीयत कैसी है? अब उनका आई का ऑपरेशन हुआ था। हाँ अभी ठीक है फैज़ान, आप सबकी दुआ से बिल्कुल सब ठीक हैं। तो when an acid react with the metal carbonates the products formed are, आपको बताना है जब कोई अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करता है तो बनने वाले उत्पाद कौन से हैं। तो ये वाला सवाल जो है वो आपका है होमवर्क, ये सवाल जो है आपका होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और कितने लोग आप सिंसियर हैं वो पता चल जाता है, कुछ लोग दो मिनट तक नहीं लगाना चाहते। इस क्वेश्चन को ढूंढिएगा, पढ़िएगा, आंसर दीजिएगा ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है ये, आता है कई बार कई एग्जाम में। क्लास कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, जो लोग अभी न्यू चैनल पे आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वक्त पर नोटिफिकेशन मिलता रहे।
ओके, और ये बायोलॉजी टीजीटी, हाँ रैपिड प्रो, देखो ये लिख रहा है ऊपर rapid pro, rapid pro Unifox publication में है ये रैपिड प्रो बायोलॉजी की tgt pgt की बुक जो है अमेजोन पे आपको थोड़ी देर में जनरेट होकर के लिंक मिल जाएगी, आप ले सकते हैं अमेजोन से। ओके, और ये रैपिड प्रो सामान्य विज्ञान, ये जनरल वाला पोर्शन के लिए है, जनरल वाला जनरल के लिए भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान के क्वेश्चंस का कलेक्शन इसमें है। इसमें chapter wise theory, one liner question और एमसीक्यूज का कलेक्शन है, ले सकते हैं इसको अमेजोन से, मेरे नाम से सर्च करिएगा। ओके, आपको किताबें सारी अवेलेबल हो जाएंगी जो भी आप लेना चाहते हैं। देन इन्वायरमेंटल स्टडीज़, ओके, और इसमें जो है chapter wise theory, one liner question, okay, तीस प्रैक्टिस सेट्स एंड एनसीईआरटी की शॉर्ट समरी का कलेक्शन इसमें है, आप ले सकते हैं अमेजोन से। ओके, मेरे नाम से आप सर्च करिएगा Dr. Sajid Ali के नाम से, तब भी आपको मिल जाएगी। रैपिड प्रो के नाम से करोगे तब भी आपको सारी किताबें मिल जाएंगी। क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने प्यार भरे कमेंट भरना मत भूलिएगा, क्योंकि वही मेरे लिए मोटिवेशन है। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइएगा ताकि अपना मेरा पर्सनल चैनल ग्रो कर जाए, जिससे जो है आपसे हमेशा यहीं से इंटरेक्शन होता रहे। तो यही एक ज़रिया है अपनी बात रखने का, कहने का यहाँ से। ओके, जो लोग बहुत रिमोट एरियाज़ में रहते हैं, दूर रहते हैं, उनके भी कहीं ना कहीं मैं पास हूँ इसी तरह से इस ज़रिए के ज़रिए। तो सोशल मीडिया के ज़रिए ही हम एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। तो चलिए, wish you all the best. Okay, अभी के लिए इतना। कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि कैसी लगी आप लोगों को क्लास। Thank you. ओके, इस चैनल पर बने रहने के लिए शुक्रिया और भरोसा जताने के लिए शुक्रिया। तो अभी के लिए इतना। ओके, सब खैर to all of you, good night to all of you. <clears throat>